Hello dear students, Newton's law of motion JEE और नीट के लिए एक प्रॉब्लम। ये Newton's first law of motion पर बेस्ड है। पढ़ते हैं क्या है। The two masses small m and capital M are attached with string as shown. देखो, एक मास ये है स्मॉल एम और एक मास ये है कैपिटल एम, और इस फिगर के अकॉर्डिंग स्ट्रिंग से अटैच है। और स्ट्रिंग यहाँ मासलेस मान के चलेंगे, ठीक है। For the system to be in equilibrium, मतलब सिस्टम पर नेट फोर्स जीरो है, है ना। वी हैव, ठीक, ये चार चॉइस दे रखे हैं। तो देखो ये मतलब पूरा रुका हुआ सिस्टम है, चल नहीं रहा, ठीक है। तो देखो इसमें देखो टेंशन की डायरेक्शन दिखाएँ तो हमेशा टेंशन की डायरेक्शन ऐसे आएगी, इसमें टी वन और इधर की तरफ दिखा दें ये टी टू। तो देखो इस ब्लॉक से अभी ऐसे टी टू, तो इस ब्लॉक से भी अभी देखो ये टी वन है, तो ये भी इस, इस वाले ऑब्जेक्ट से अभी ऐसे टी वन, ये अब कंप्लीट होता है वैसे पूरा, है ना। ऐसे ये टी टू इससे अवे है, इस वाले ब्लॉक से अवे है, तो इससे अवे दिखाएँगे एक टी टू ऐसे, ठीक। अच्छा, तो ये टेंशन दिखा दिया और इस ब्लॉक से अवे इसमें दिखा दें ये टेंशन टी थ्री और ये टेंशन टी थ्री ऐसे, ठीक। ये टेंशन की डायरेक्शन दिखा दी। अब इमेज अलग-अलग बना लेते हैं, इस वाले हिस्से को अलग कर लेते हैं, उसको अलग कर लेते हैं। मतलब एक बार एफ बी डी बनाएँगे एम का और एक बनाएँगे कैपिटल एम का, तो अलग-अलग कर लेते हैं इसको। तो देखो क्या इसको ऐसे अलग कर ले कि सोल्यूशन शुरू किया और इस डायग्राम को मैं यहाँ बना लेता हूँ ऐसे ऐसे, और ये लाइन हॉरिजॉन्टल है, ये 45 डिग्री दे रखा है और ये वाला भी 45 डिग्री दे रखा है, और ये इससे स्मॉल एम मास लटका हुआ है। इधर ये टेंशन टी वन है ऐसे, और इधर की तरफ ये टेंशन टी टू है ऐसे, ठीक। अब क्या करते हैं जानते हो, हमेशा ऑल फोर्सेस को दो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कंपोनेंट कर लेते हैं। कोई भी परपेंडिकुलर डायरेक्शन चूज कर सकते हो आप, है ना, लेकिन दो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ही कंपोनेंट कर लेते हैं सबको, ठीक है ना। तो देखो मैं क्या करता हूँ, टी वन को मैं तोड़ लेता हूँ। टी वन को मैंने ये देखो ये ऐसे कंपोनेंट करके तोड़ लिया ये, और टी वन को ब्रेक कर लिया तो ये 45 है, इसलिए टी वन कॉस 45 और जिसके साथ थीटा होता है फोर्टी फाइव और जिसके साथ थीटा नहीं है वो साइन फोर्टी फाइव तो ये T one sine forty five ऐसे टी टू को तोड़ लो तो ये वाला T two cos forty five और ये वाला T two sine forty five ये देखो। तो अब देखो टी वन और टी टू को तो हमने क्रॉस तोड़ लिया तो अब ये और ये फोर्स हो गए जो आपस में परपेंडिकुलर है। ये वाला और ये वाले एक्सिस के अलोंग हो गई तो दोनों एक्सिस परपेंडिकुलर है। अब कि चूँकि पूरा सिस्टम किसमें है? इक्विलिब्रियम में है। अगर पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम में है तो हम लिखेंगे for equilibrium for equilibrium equilibrium along y direction along y direction. तो लिख लें वाई डायरेक्शन के अलोंग लिख लें तो ऊपर की तरफ़ कितना है? T one sine forty five plus T two sine forty five और नीचे की तरफ़ इसका वेट हो जाएगा एम जी ऐसे तो M G equal net force zero balance कर लेंगे एक दूसरे को, ठीक है, तभी तो नेट फोर्स ज़ीरो होगा, ठीक है, तो ये फ़र्स्ट हो गया। यहाँ से सेकंड क्या बना सकते हैं? Along x direction along x direction along x direction देखें तो T one cos forty five बराबर T two cos forty five देखो ऐसे, ये इसको बैलेंस कर लेगा। इन दोनों ने मिलके इसको बैलेंस कर लिया, ऐसे ये दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर लेंगे। तो कितना लिख सकते हैं इसको हम? कॉस फोर्टी फाइव से कॉस फोर्टी फाइव कट गया टी वन बराबर टी टू यहाँ टी वन टी टू बराबर है तो फ्रॉम इक्वेशन फ़र्स्ट से। तो बराबर होंगे तो T one sine forty five है ना? ये T two sine forty five और is equal to sorry plus T two sine forty five is equal to M G तो ये हो गया two T two sine forty five is equal to M G तो two T two sine forty five की value one upon root two is equal to M G root two से ये कट गया। तो T two is equal to आ गया M G upon root two तो ये टी टू की वैल्यू भी इतनी होगी और इतनी वैल्यू हुई टी वन की होगी।
ठीक, तो ये हमने एक पार्ट को सॉल्व किया इसके को, ठीक है। इस वाले पार्ट को हमने, ये वाला जो पार्ट था वो हमने ये ड्रॉ किया। अब दूसरा पार्ट ड्रॉ कर लेते हैं, सेकंड इमेज। नाउ ये स्टेप आपकी थ्री, स्टेप टू, ये स्टेप वन हो गया, ठीक। अब इतने वाले को, ये जो डायग्राम है, ये वाला, ये वाला डायग्राम हम यहाँ बना लेते हैं इस जगह पर, ठीक है। इस वाले डायग्राम को आप यहाँ बना लो। तो इस वाले डायग्राम को आप यहाँ बनाओगे तो ये देखो, ये तो हो गया कैपिटल एम साहब भैया आपका, ये कैपिटल एम हो गया, कैपिटल एम। और ये स्ट्रिंग जुड़ी हुई है, एक तो यहाँ से जुड़ी हुई है ऐसे, और ये इस जगह से बना रही है ये फोर्टी फाइव ऐसे, और इसमें टेंशन है इधर की तरफ टी टू ऐसे, ठीक। और एक स्ट्रिंग जुड़ी हुई है ऐसे इस जगह पर, और इसमें टेंशन है यहाँ पर टी थ्री ऐसे, और ये हॉरिजॉन्टल से बना रही है थीटा एंगल, ये थीटा एंगल बना रही है। इसका वेट होगा एक एम जी नीचे की तरफ, कैपिटल एम जी ऐसे। अब टी टू, टी थ्री और एम जी को भी हम कंपोनेंट करके दो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ले आएँगे। तो कैसे लाएँ भाई, तो देखो ये टी थ्री है, तो पहले तो इसके कंप्लीट करें तो एक ये आएगा और एक ये आएगा। तो ये तो आया आपका टी थ्री कॉस थीटा और ये आया टी थ्री साइन थीटा, ठीक। जिसके साथ थीटा होता है वो कॉस में लिखते हैं, जिसके साथ थीटा नहीं होता वो साइन में लिखते हैं, ठीक है। ऐसे ही टी, टी टू कंपोनेंट कर लें, टी टू को, तो एक कंपोनेंट देखो टी टू का, ये, ये फोर्टी फाइव, तो ये वाला भी फोर्टी फाइव ऑल्टरनेट एंगल, इसीलिए ये कंपोनेंट जो आएगा टी टू का, ये आएगा टी टू कॉस फोर्टी फाइव और ये वाला आएगा टी टू साइन फोर्टी फाइव ऐसे। तो देखो टी टू को मैंने तोड़ दिया है और मैंने टी थ्री को भी तोड़ लिया है। ऐसे ही इसमें मैंने यहाँ पे टी वन को तोड़ा है और टी टू को मैंने तोड़ लिया है। टी टू को मैंने, ये टी टू था, इसको मैंने तोड़ लिया है, ये टी टू है, ठीक है, इसको हमने तोड़ लिया था, टी टू था ये ऐसे। अच्छा, अब क्या करें साहब, <clears throat> फिर इसमें ही फॉर इक्विलिब्रियम, फॉर इक्विलिब्रियम, इसमें भी इक्विलिब्रियम में चले जाएँ और पहले हॉरिजॉन्टल वाला कर लें along X direction, net force zero होगा, बैलेंस कर लेगा इक्विलिब्रियम में ना, नेट फोर्स जीरो होगा तो बैलेंस कर लेगा। तो T two cos forty five is equal to T three cos theta. ठीक, ये आ गया साहब। हम्म, तो देखो टी टू, ठीक, कॉस फोर्टी फाइव की वैल्यू पुट कर लेते हैं। टी टू बटे रूट टू हो गया ये बराबर टी थ्री कॉस थीटा। इसे इक्वेशन नंबर हम दो डाल देते हैं। चलो ठीक, अच्छा अब इसमें अलोंग वाई डायरेक्शन कर लेते हैं। Along Y direction, along Y direction करें तो देखना वाई डायरेक्शन में क्या क्या है। T three sine theta, T three sine theta है, देखो ये टी थ्री साइन थीटा लिख लिया मैंने along Y direction, T three sine theta. और नीचे की तरफ क्या है अलोंग वाई डायरेक्शन में, एक तो कैपिटल एम जी है और एक T two sine forty five degree है। तो इसे ऐसे ले सकते हैं, देखो capital M G plus T two बटे root two is equal to T three sine theta. ये इक्वेशन नंबर थ्री। देखो हमें प्रूव क्या करना है, टेन थीटा लाना है, दिख रहा है tan theta, tan theta, tan theta, tan theta. तो टेन थीटा कैसे आ सकता है जरा सोचो आप। इसमें कॉस थीटा आ गया, इसमें साइन थीटा आ गया, तो क्या करें, थर्ड इक्वेशन का सेकंड इक्वेशन में डिवाइड कर दें। तो करें देख, तो ये क्या आएगा T three sine theta over T three cos theta is equal to T three sine theta की वैल्यू है capital M G plus T two root two ये अपॉन, और इसकी वैल्यू है T two upon T two बटे रूट टू ऐसे। तो देखो टी थ्री से टी थ्री कट गया, तो ये तो हो गया टेन थीटा बराबर एक बार इसके नीचे एक बार इसके नीचे, तो क्या ले सकते हैं एम जी अपॉन टी और ये रूट टू प्लस वन। तो देखो प्लस वन आ गया, ये टी टू हो गया, देखिए ऐसे, तो टू रूट, रूट टू तो ऊपर चला गया। तो मैं क्या करूं, इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक, इसको यहाँ लिख देता हूँ। तो टेन थीटा बराबर M capital M G upon T two की वैल्यू देखो ये रही, कितनी है, small M G root two पर आ गया देखिए, और टी टू की वैल्यू पुट कर देता हूँ small M G upon root two plus one, है ना, ऐसे। तो देखो रूट टू ऊपर पहुँच जाएगा, तो कितना ले सकते हैं, then tan theta is equal to, tan theta is equal to two और जी से ये जी कट गया, capital M upon small M plus one. देखो ये टेन थीटा आ गया ये वाला, ये।
ठीक है, जी से जी कट गया, रूट टू पर पहुँच गया तो टू हो गया, तो टू एम बटे कैपिटल एम बटे स्मॉल एम प्लस वन। तो देखो इसकी चॉइस हुई टू कैपिटल एम आ रहा है ऊपर, टू कैपिटल एम और नीचे स्मॉल एम आ रहा है प्लस वन, तो फर्स्ट चॉइस हो गई। देखो टेन थीटा बराबर one plus two capital M, हमारा भी तो कैपिटल एम ही आ रहा है ऊपर, देखो टू कैपिटल एम बटे स्मॉल एम और प्लस वन, तो इसलिए ये चॉइस हो गई, फर्स्ट चॉइस हो गई इसकी। ठीक, पढ़ते रहिए और खुश रहिए।